जय हिंद दोस्तों, आप सभी के बीच हम एक बहुत ही शानदार वीडियो लेकर आए हैं, जैसा कि आप लोग अभी स्क्रीन पे देख रहे होंगे। तो जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार राजस्व भूमि सुधार विभाग में विभिन्न प्रकार की पोस्ट आई है, जिसके बारे में हम लोग डिटेल्स में जानने वाले हैं। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो दस हज़ार नौ सौ अट्ठासी एग्जैक्ट पोस्ट है, क्योंकि देखिए बहुत सारे यूट्यूब पे जो पोस्ट आ रहे हैं दस हज़ार एक सौ एक आ रहे हैं, तो लेकिन एग्जैक्ट हम जो बताने वाले हैं ये बिल्कुल आपका सही है और अभी हम आपको यहाँ पे प्रूफ के साथ दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें न्यू पोस्ट में से कौन-कौन से हैं, तो क्लर्क हो गए, बिहार अमीन हो गए और एएसओ असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर्स, और भी बहुत सारे इसमें से पोस्ट हैं जो कि मैं आपको अभी यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। अब देखिए इसके सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, ठीक है, सैलरी क्वालिफिकेशन क्या है, ये सारा कुछ हम आपको बताने वाले हैं। और सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो इसके अप्लाई कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप अपने एंड्रॉयड फ़ोन से, क्योंकि देखिए यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे वीडियो मिल जाएंगे इससे रिलेटेड, बट अप्लाई कैसे करना ये आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, आप लोग चेक कर सकते हैं। तो देखिए पिछले वीडियो में स्टूडेंट के द्वारा कमेंट आया था कि सर इसको अप्लाई कैसे करना है, तो चलिए इस वीडियो में हम लोग सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल्स में जानेंगे। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि हम सारा सॉल्यूशन बस एक वीडियो में लाए हुए हैं। आप लोग को हम गारंटी दिलवाते हैं कि इस वीडियो के बाद आपको कहीं भी किसी भी प्रकार की वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों आप सभी के लिए ये बहुत ही सुनहरा मौका है और एग्ज़ाम फीस भी आपके जीरो रुपया लगने वाले हैं। इसके सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, अब देखिए स्टूडेंट के मन में बार बार ये क्वेश्चन आते हैं कि इससे पहले जो 1944 पोस्ट आए हुए थे, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे दस हज़ार नौ सौ अट्ठासी पोस्ट कैसे आए हुए हैं और यहाँ पे जो 1944 पोस्ट हैं इसको कैसे अप्लाई करना है, तो उनको हम अभी चलिए क्लियर कर देते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के भी शेयर करिए ताकि आपके साथ साथ आपके दोस्तों को भी हेल्प मिल सके, और बेल आइकन को दबा के ज़रूर रखिएगा ताकि इससे जुड़ी कुछ भी नोटिफिकेशन आए तो सबसे पहले आप तक आ सके। तो दोस्तों चलिए हम लोग चलते हैं पूरी डिटेल्स में। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले आपको देखिए यहाँ पे हम क्लियर कर देना चाहेंगे कि जो आप लोग 1944 पोस्ट देखे होंगे बिहार राजस्व विभाग में या विशेष सर्वेक्षण अमीन के, ठीक है, इसमें से बहुत सारे पोस्ट हैं। ये बस हम यहाँ पे अमीन का नोटिफिकेशन आपको दिखा रहे हैं, और भी सारे जैसे एसओ हो गए और बहुत सारे पोस्ट हैं, वो सारा इसी में दिया गया है। तो इसी पोस्ट को क्या किया, इसी वीडियो पे मेरे बार बार कमेंट आ रहे थे कि इस फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, तो आपको बताना चाहेंगे कि इस फॉर्म को यहाँ पे रद्द कर दिया गया है, ठीक है। इसी फॉर्म में, इसी नोटिफिकेशन में क्या किया गया कि बिहार राजस्व विभाग के द्वारा, अब पहले क्या था कि 2500 के अप्रॉक्स पोस्ट ये था टोटल मिला के, अब इसको कैंसिल कर दिया गया है। अब इस पोस्ट को दस हज़ार आठ सौ अट्ठासी या नौ सौ अट्ठासी के अप्रॉक्स पोस्ट ये निकाला गया है, नौ सौ सॉरी अट्ठासी यहाँ पे पोस्ट निकाला गया है। इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में जानेंगे कब से फॉर्म अप्लाई होगा, ठीक है, और इसके सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तो सारी हम लोग चलिए डिटेल्स में जान लेते हैं दोस्तों।
तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं ये नियोजन अवधि पोस्ट है, ठीक है। ये सिर्फ नियोजन 2024 तक ही इस पोस्ट का मान्य होगा, आप लोग बिल्कुल ये याद रखिएगा। उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट है इसके चयन प्रक्रिया क्या है। तो चयन प्रक्रिया बिना एग्जाम के आपका इसमें सिलेक्शन होने वाला है, जिसका आप लोग देख सकते हैं सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। मैट्रिक एवं डिप्लोमा में प्राप्त प्रतिशत प्राप्तांक के आधार पर मैट्रिक के लिए अधिकतम 10 अंक का वेटेज एवं डिप्लोमा आईटीआई में अधिकतम 90 अंक का वेटेज के आधार पर चयन किया जाएगा। तो देखिए ये जो पोस्ट आपका है ये अमीन के लिए है, ठीक है। तो जो टेंथ किए हुए हैं, ट्वेल्थ किए हुए हैं, उनके लिए भी पोस्ट है, अभी हम आपको यहाँ पे दिखाने वाले हैं। तो देखिए इसके बारे में अगर आप लोग डिटेल्स में जाना चाहते हैं, सिलेक्शन प्रोसेस पोस्ट बाय हर एक जो यहाँ पे पोस्ट निकल के आई है उसके आधार पे, तो देखिए हम पहले से एक वीडियो बना चुके हैं, उसके नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, वहाँ से आप लोग देख के बिल्कुल सारा कुछ जान सकते हैं। इसमें जो इम्पोर्टेंट है देखिए सारा कुछ हम वही जानेंगे डायरेक्ट यहाँ पे। तो चयन प्रक्रिया आप लोग देख सकते हैं, थोड़ा सा बस हम आप आपको इसमें डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि इसमें ट्वेल्थ लेवल पे भी पोस्ट है, ठीक है, जैसे क्लर्क हो गया, फिर diploma tenth plus diploma level पे ये अमीन का पोस्ट है, फिर आपके सिविल इंजीनियरिंग में, ठीक है, सिविल इंजीनियरिंग जो किए हुए हैं उनके लिए यहाँ पे एएसओ का पोस्ट है, फिर आपके ग्रेजुएशन पास भी एक दो पोस्ट है, वो अपडेट जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा तो हम लोग कर देंगे। अब इसके नोटिफिकेशन की बात करें तो नोटिफिकेशन पे हम लोग डायरेक्ट अभी चलते हैं। अब तो यहाँ पे देख सकते हैं यही है vacancies details of various post in Bihar DLRS department. तो यहाँ पे देख सकते हैं यही सारे यहाँ पे पोस्ट दिए गए। पहले देख सकते हैं पच्चीस सौ छः पोस्ट थे जिनको यहाँ पे क्या किया गया, कैंसिल कर दिया गया। उसके बाद न्यू अपडेट्स आपको एक से दो दिन में यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे पोस्ट कुछ इस प्रकार यहाँ पे सारे दिए गए थे, बट ये तो कैंसिल हो चुका है, अब नया पोस्ट आपके पास आने वाला है। अब देखिए इसके बारे में हम लोग अगर डिटेल्स में बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं 18 से 21 साल आपका जनरल जो एज है वो आपके रहने चाहिए, ठीक है। Application must be more than 21 years of age. तो किसी पोस्ट में 21 साल से ऊपर रहना चाहिए, किसी पोस्ट में 18 साल से ऊपर रहना चाहिए और मैक्सिमम आपके 40 साल और सैंतीस साल यहाँ पे एज दिए गए हैं। अब नेक्स्ट बात करें क्वालिफिकेशन की, तो असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर का यहाँ पे क्वालिफिकेशन बैचलर इन इंजीनियरिंग रहना चाहिए, ठीक है, सिविल इंजीनियरिंग में, और दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस रहना चाहिए, तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल हैं। अब देखें, अब देखिए नेक्स्ट पोस्ट की यहाँ पे बात करें तो kangoogngo पोस्ट जो कि डिप्लोमा इन सिविल में रहना चाहिए आपके, और दो ईयर का एक्सपीरियंस रहना चाहिए, किसी भी इंस्टीट्यूट से आपके यहाँ पे पास होना चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें अमीन का, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सिविल इंजीनियरिंग आपके होने चाहिए, डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग से, तो आपको आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। कलर की बात करें तो कलर के यहाँ पे देखिए आपके बैचलर डिग्री किसी भी इंस्टीट्यूट से रहना चाहिए और ट्वेल्थ लेवल पे पोस्ट आपके अभी अपडेट होंगे तो समझ में आ जाएंगे।
अब देखिए नीचे आ जाना है आपको, यहाँ पे देख सकते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों देखिए बहुत जल्दी इसका फॉर्म आने वाला है। तो अप्लाई करने के लिए क्या करना है कि आपके देखिए इस पेज के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, वहाँ से आप लोग बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। जैसे इसका फॉर्म आएगा तो सबसे पहले हम आपके भी ज़रूर लेते आएंगे। तो अभी देखिए कोई भी अगर बोल रहे हैं ऑनलाइन फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है तो ये गलत है, बहुत जल्दी आपको मिलेगा। यहाँ पे देखिए कुछ स्टेप्स दिए गए हैं, तो इसी प्रकार आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसका लिंक हम देखिए डायरेक्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। अब देखिए अगर आपको डिटेल्स में जानना है तो आप लोग देख सकते हैं कि हर एक पोस्ट का, जैसे असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर हुआ तो इसका अलग से नोटिफिकेशन दिया गया है। अब बात करें देखिए यहाँ पे इस पोस्ट की, तो इसका अलग दिया गया, अमीन का अलग दिया गया, जितने भी पोस्ट हैं इसके तो देखिए अलग अलग यहाँ पे नोटिफिकेशन दिया गया, यहाँ से आप लोग डाउनलोड करके देख सकते हैं। और आपको अगर जानना है इसमें कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या है तो आप लोग बिल्कुल ये भी जान सकते हैं। हम लोग पहले ही बता चुके हैं मेरिट लिस्ट के आधार पे बनेगा, और इससे पहले जो वीडियो बनाए थे उसमें डिटेल्स में बताए हुए हैं। तो चलिए हम लोग उस पर चलते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको इसमें थंबनेल पे जितने भी टॉपिक लिखे हुए हैं सारे आपके कवर हो गए होंगे। अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पे सैलरी की, तो सैलरी इसके देखिए पच्चीस हज़ार के अप्रॉक्स आपको स्टार्टिंग में दिए जाएंगे, प्लस तीन हज़ार आपको लैपटॉप के लिए यहाँ पे दिए जाएंगे। और लैपटॉप के लिए जो इंस्टॉलमेंट में होगा शुरू में तीन हज़ार और बाद में आपको चार हज़ार के करीबन आसपास दिए जाएंगे। और आपको एक लैपटॉप भी प्रोवाइड करवाई जाएगी बिहार सरकार के द्वारा। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है, इसमें ज़रूर आप लोग अप्लाई करिएगा। और आप लोग वो मेरे वाला पहला वाला वीडियो देखिए, बिहार अमीन से रिलेटेड हम एक प्लेलिस्ट बनाए उसमें डाले हुए हैं, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उसमें हम इस, हर एक पोस्ट वाइज यहाँ पे दिए हुए हैं कि कैसे सिलेक्शन प्रोसेस है, किस मेरिट के आधार पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो देखिए सभी का यहाँ पे वेटेज दिया हुआ है। जैसे आईटीआई आप लोग अमीन के लिए एलिजिबल हैं तो इनके लिए क्या किया जाएगा, टेंथ के आधार पे भी मार्क्स दिया जाएगा, डिप्लोमा के आधार पे भी, तो उसी को ऐड करके जितना हायर क्वालिफिकेशन है उसके अनुसार आपका मेरिट लिस्ट यहाँ पे बनने वाला है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।